नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं संवैधानिक एवं मानवीय मूल्य टॉपिक पर बेस्ड और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि लास्ट क्लासेस के माध्यम से इस टॉपिक पर बेस्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। जैसे कि आपके मूल्य, यानी मूल्य कहते किसे हैं, मूल्य होता क्या है, एनसीईआरटी के अनुसार कितने मूल्य माने गए हैं, एनसीईआरटी के अनुसार शैक्षिक मूल्यों की संख्या कितनी है, भारतीय दर्शन के अनुसार मूल्य किसे कहते हैं, कौन-कौन से लौकिक मूल्य है, कौन-कौन से अलौकिक मूल्य है, इनको हमने डिटेल में जाना। उसके बाद हमने मानवीय मूल्य को भी डिटेल में जाना कि मानवीय मूल्य किसे कहते हैं, मानवीय मूल्य के अंतर्गत कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं, जैसे कि मानवीय मूल्य के आयाम, शैक्षिक रूप से मानवीय मूल्य किसे कहते हैं, मानव अधिकार आयोग का गठन कब किया गया, इन सभी पॉइंटों को हम डिटेल में जान चुके हैं। इसके बाद हमने जाना संवैधानिक मूल्य कहते किसे हैं, संविधान के अनुसार कौन-कौन से मूल्य स्थापित किए गए हैं, एक भारतीय नागरिक होने के नाते आपके कौन-कौन से अधिकार हैं, मौलिक अधिकारों की संख्या पहले कितनी थी, वर्तमान में कितने हैं, किस अधिकार का वर्णन किस अनुच्छेद में है और शिक्षा संबंधित जो भी सुधार किए गए, परिवर्तन किए गए, उनका किस अनुच्छेद में वर्णन किया गया है, इन सभी बातों को हम डिटेल में जान चुके हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सभी पॉइंटों को इजीली क्लियर कर पाए होंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। आज की क्लास में हम संविधान में जो संवैधानिक मूल्यों का वर्णन किया गया है, कौन-कौन से संवैधानिक मूल्य होते हैं, उनको डिटेल में स्टडी करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, ताकि जो भी प्रश्न हमारे super tet एग्जाम्स में इस टॉपिक पर बेस्ड बनते हैं उन प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक हम इजीली पहुंच पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं संवैधानिक मूल्य के अंतर्गत जो पहला पॉइंट आता है आपका स्टूडेंट्स, न्याय का मूल्य, यानी न्याय का मूल्य हम किसको कहते हैं। तो इसके अंतर्गत जो पॉइंट आपका बनता है वो ये है कि भारतीय समाज में जाति व्यवस्था ने ऊंच नीच, अन्याय, असमानता, अत्याचार, अस्पृश्यता आदि को जन्म दिया है, जिसके फलस्वरूप सामाजिक न्याय की आवश्यकता महसूस की गई। देखिए, न्याय का मूल्य यानी कि जो हमारे भारतीय संविधान में न्याय के मूल्य का वर्णन किया गया है, जैसे कि आप जानते हैं कि भारतीय समाज में जाति व्यवस्था के अंतर्गत ऊंच नीच, अन्याय, असमानता, अत्याचार, अस्पृश्यता आदि को जन्म दिया है। आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से हमारे समाज में ऊंच नीच, अन्याय, असमानता, अत्याचार, अस्पृश्यता को लेकर बहुत बहुत भ्रांतियां लोगों के मन में है। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर न्याय की आवश्यकता महसूस की गई कि किस तरीके से लोगों को बराबर हक मिले, बराबर न्याय मिल पाए। तो इस आवश्यकता का वर्णन जो है हमारे संविधान में किया गया, जिसे हम न्याय का मूल्य कहते हैं। तो इसीलिए न्याय के मूल्य का वर्णन हमारे संविधान में किया गया और इसीलिए सामाजिक न्याय की बहुत ज़्यादा आवश्यकता हुई, क्योंकि हमारे समाज में इस प्रकार की जो भ्रांतियां हैं, गलत गलत धारणाएं हैं, ये लोगों के अंदर समाहित है। इस वजह से सामाजिक न्याय की आवश्यकता की महसूस की गई और इस न्याय के मूल्य का विकास किया गया संविधान के अंतर्गत। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स, अतः संविधान में न्याय के मूल्य का उल्लेख किया गया जिससे सभी वर्ग के लोगों का सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय प्राप्त हो सके। मतलब इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर हमारे संविधान में न्याय के मूल्य का उल्लेख किया गया, यानी कि इसके बारे में बातें उठाई गई, इसके बारे में डिस्कशन किया गया, जिससे सभी वर्ग के, ये एक नहीं कि एक ही वर्ग को इसमें फ़ायदा मिले, सभी वर्ग के लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय किस तरीके से प्राप्त हो सके, इस पर बातचीत की गई, इस पर चर्चाएं की गई और इस मूल्य को विकसित किया गया। तो कहने का मतलब ये स्टूडेंट्स कि संविधान में जो वर्णित मूल्य है उनको हम संवैधानिक मूल्य कहते हैं, जैसे आपका न्याय का मूल्य। तो न्याय को लेकर हमारे समाज में जो विचारधारा महसूस की गई उसका उल्लेख हमारे संविधान में किया गया और उसके आधार पर सभी वर्ग के लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय किस तरीके से प्राप्त हो सके इसका वर्णन किया गया, जिसे हम न्याय के मूल्य के अंतर्गत जानते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस न्याय के मूल्य को भी इजीली क्लियर कर पाए होंगे कि न्याय का मूल्य सभी वर्ग के लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय प्राप्त हो सके, इसका वर्णन उसमें किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट, सामाजिक न्याय का मूल्य। यानी सामाजिक न्याय का मूल्य क्या है? तो देखिए सामाजिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत जो बातें की गई उसके अंतर्गत पहला पॉइंट आपका बनता है कि जाति, वर्ग, लिंग, धर्म व जन्म के स्थान के आधार पर किसी नागरिक से भेदभाव ना करना। यानी कि जो सामाजिक न्याय के मूल्य का वर्णन किया गया इसमें क्या गया कि आप किसी जाति या किसी विशेष वर्ग या फिर लिंग या धर्म या जन्म के स्थान के आधार पर आप किसी नागरिक से भेदभाव नहीं करेंगे, इसका वर्णन किया गया आपके सामाजिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत। यानी कि संविधान में जो सामाजिक न्याय का मूल्य है उसके अंतर्गत आपको ये बताया गया कि आप किसी भी नागरिक के साथ जाति, धर्म, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेंगे, मतलब आप सब एक जैसे हैं, इक्वल है, समान हैं। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि कमजोर वर्गों, अनुसूचित जाति, जनजाति तथा स्त्रियों के सामाजिक विकास के लिए उन्हें उचित अवसर प्राप्त करना। देखिए जो कमजोर वर्ग के लोग होते हैं, जो अनुसूचित जाति से बिलोंग करते हैं, जो अनुसूचित जाति और जनजातियों से बिलोंग करते हैं और खासकर जो स्त्रियां हैं, फीमेल है, उनके लिए सामाजिक विकास के लिए उन्हें उचित अवसर प्रदान करना, ये हमारे सामाजिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत आता है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि पहले क्या था कि जो लड़कियां हैं उनको 25% का रिजर्वेशन मिलता था किसी भी डिपार्टमेंट में, अब उस चीज़ को हटाकर लगभग 50% कर दिया गया है लगभग सभी डिपार्टमेंट में। मतलब किसी भी जॉब की जो वैकेंसी आती है तो उसके अंतर्गत लड़कों को जितना वेटेज मिलता है उतना ही लड़कियों को हक है। तो इस तरीके से देखिए कमज़ोर वर्ग हो गया, अनुसूचित जाति जनजाति हो गया और जो स्त्रियां हैं इनके सामाजिक विकास के लिए उन्हें उचित अवसर प्रदान करना, ये सामाजिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत आते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और सामाजिक न्याय के मूल्य किस क्षेत्र में किए गए, किन सब चीज़ों को लेकर, उन सभी चीज़ों को आप क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट आपके सामाजिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत आता है कि समाज के शारीरिक व मानसिक रूप से असमर्थ व्यक्तियों के विकास के लिए विशेष अवसर प्रदान करना। देखिए समाज के, यानी कि जो हमारी सोसाइटी है, समाज है, उसके शारीरिक व मानसिक रूप से असमर्थ, यानी कि कुछ ऐसे व्यक्ति होंगे जो शारीरिक रूप से असमर्थ होंगे या फिर मानसिक रूप से असमर्थ होंगे, तो उन व्यक्तियों को विकास के लिए विशेष अवसर प्रदान करना, यानी कि विकास के लिए उन लोगों के शारीरिक और मानसिक रूप से असमर्थ व्यक्तियाँ हैं उनके लिए विशेष अवसर प्रदान करना, ये हमारे सामाजिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत आते हैं, जिसका वर्णन संवैधानिक मूल्य के अंतर्गत किया गया है। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों को भी ईजिली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स आर्थिक न्याय का मूल्य, यानी आर्थिक न्याय का मूल्य आप समझ सकते हैं, अर्थ से रिलेटेड बातें यहाँ पर की जाएगी। तो आर्थिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत जो संविधान में वर्णन किया गया वो ये है कि सभी नागरिकों को बिना लिंग भेदभाव के जीविका प्राप्ति के पर्याप्त साधन प्राप्त करना समान रूप से अधिकार हो। यानी सभी नागरिक, जो भी नागरिक हमारे देश में हैं, उन सभी नागरिकों को बिना लिंग भेद के, यानी कि बिना लिंग भेद के जीविका प्राप्ति, यानी जीविका प्राप्त अपने जीवन को बेहतर ढंग से संचालित करने के लिए पर्याप्त साधन, यानी कि जो भी साधन उनको चाहिए तो इसको प्राप्त करने के लिए समान रूप से उनको अधिकार है। ऐसा नहीं है कि आप लिंग जाति के आधार पर आपका बंटवारा किया जाएगा कि मेल इस चीज़ को कर सकते हैं और फीमेल इस चीज़ को कर सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। हमारे देश के सभी नागरिक, चाहे वो लिंग जाति धर्म के आधार पर किसी भी वर्ग से हो, उन सभी को जीविका प्राप्ति के लिए जो पर्याप्त साधन है वो सभी को समान रूप से उसका अधिकार है, सभी को समान रूप से उसको प्रदान किया जाएगा। ये आर्थिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि पुरुष और स्त्रियों को समान कार्य के लिए समान वेतन देने की व्यवस्था हो। देखिए यहाँ पर भी बताया गया है कि ऐसा नहीं कि पुरुष और स्त्रियों को जो है अलग-अलग तरीके से आपको वेतन देना है। अगर कोई स्त्री किसी पुरुष के बराबर कार्य को करते हैं, यानी कि समान कार्य करते हैं, तो उनके हिसाब से उनको वेतन भी समान देना होगा। इस प्रकार की व्यवस्था होनी चाहिए। इस प्रकार का वर्णन आपके संवैधानिक मूल्य में आर्थिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत की गई है। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों को इजीली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि समाज के सभी लोगों को व्यवसाय व वाणिज्य की स्वतंत्रता हो। देखिए समाज के सभी लोग, यानी कि जो भी जिस भी लिंग जाति धर्म के आधार पर हो, किसी भी वर्ग से वो बिलोंग करते हों, सभी लोगों को व्यवसाय यानी कि बिजनेस करने का पूर्ण आज़ादी है, यानी कि वो बिजनेस कर सकते हैं, इसके लिए वो पूर्ण रूप से स्वतंत्र है। इसमें उनको किसी भी तरीके से बाधाएं उत्पन्न नहीं की जाएगी, सभी को बराबर का अवसर मिलेगा। तो इस प्रकार का वर्णन आपके आर्थिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत किए गए हैं। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि श्रमिक वर्ग के वेतन के अतिरिक्त अच्छे जीवन स्तर, अवकाश, चिकित्सा सुविधा, आवास आदि प्राप्त करने में सहयोग करना। देखिए श्रमिक वर्ग जो मजदूर वर्ग है, इनके वेतन के अतिरिक्त, यानी कि इनको वेतन तो आपको देना ही है, इसके अलावा इनके जीवन स्तर, इनके अवकाश यानी कि छुट्टी, चिकित्सा सुविधा, यानी इनकी जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है, आवास है आदि प्राप्त करने में सहयोग करना, यानी कि जो भी वर्ग होंगे श्रमिक वर्ग, उनको वेतन के अलावा बाकी सुविधाएं भी उनको प्रदान करना ताकि उनका जीवन यापन बेहतर ढंग से संचालित हो पाए। तो इस प्रकार की जो व्यवस्थाएं हैं वो आर्थिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत की गई है। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन सभी पॉइंटों को ईजिली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स, राजनीति न्याय का मूल्य, यानी राजनीति न्याय का मूल्य क्या होता है, तो राजनीति से रिलेटेड जो न्याय है उसका मूल्य क्या कहता है। तो इसके अंतर्गत बताया गया है पहले पॉइंट में कि प्रत्येक नागरिक स्वतंत्रता पूर्वक मतदान करे, मतलब आप पर किसी भी पार्टी का कोई प्रेशर नहीं है। प्रत्येक नागरिक, भारत देश के जो प्रत्येक नागरिक है उनको स्वतंत्रता पूर्वक यानी कि उनको आज़ादी है अपने मतदान करने की, वो किसी को भी मतदान कर सकते हैं, उसके लिए वो पूर्ण रूप से आज़ाद है, आपको किसी तरीके से बाध्य नहीं किया जाएगा, जो आपके राजनीतिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत वर्णन है। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है कि प्रत्येक नागरिक निर्धारित योग्यता अनुसार चुनाव लड़े। देखिए सभी को बराबर का समय मिला है, सभी को बराबर की फैसिलिटीज मिली है। प्रत्येक नागरिक, जो भी नागरिक होंगे हमारे देश में, उनको निर्धारित योग्यता अनुसार यानी कि जो योग्यता निर्धारित की गई है चुनाव लड़ने के लिए, उसके अनुसार वो चुनाव लड़ सकते हैं। इस बारे में भी विशेष रूप से बताया गया है। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है कि अपने विचारों को स्वतंत्रता पूर्वक प्रकट करें। इसके लिए भी आपको पूर्ण आज़ादी है कि आपके मन में जो भी विचार चलते हैं अपने विचारों को आप स्वतंत्रता पूर्वक प्रकट कर सकते। इसके लिए आपको किसी तरीके से बाध्य नहीं किया जाएगा, आप अपने विचार भावनाओं को स्वतंत्रता पूर्वक दूसरों के सामने रख सकते हैं। इस प्रकार के मूल्य को विकसित किया गया राजनीतिक मूल्य के अंतर्गत। नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स, धर्म, भाषा आदि के भेदभाव से दूर रहे। देखिए आपको राजनीतिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत आपको धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं करना है, आपको भाषा के आधार पर भेदभाव नहीं करना है, मतलब कुल मिलाकर आपको किसी भी तरीके से भेदभाव नहीं करने हैं। आपके लिए सभी इक्वल है, एक समान है और आपको इसी ध्येय के साथ आगे बढ़ना है। इस तरीके की गतिविधियों को आपको करना है। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों को इजीली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट आपके राजनीति न्याय के मूल्य के अंतर्गत बनता है कि प्रत्येक नागरिक भारत की संप्रभुता, एकता व अखंडता की रक्षा करे। देखिए ये आपसे बताया गया है स्पेशली कि प्रत्येक नागरिक, जो भारत के प्रत्येक नागरिक है, वो संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे। मतलब आपको किसी भी तरीके से डिवाइड नहीं होना है, सबको, सभी धर्म को, सभी को इक्वल देखना, सभी के साथ इक्वलिटी के साथ व्यवहार करना, एकता के साथ रहना, अखंडता के साथ रहना, मतलब इसके खंड खंड नहीं होने चाहिए। इस प्रकार की विचारधाराएं आपकी होनी चाहिए। आपको इस प्रकार की गतिविधियों को करना चाहिए जिससे हमारा देश खंडित ना हो, हम एक साथ एक जगह संप्रभुता, एकता और अखंडता के साथ रह सके, इसकी रक्षा कर सके और अपने देश को मजबूत कर सके। इस प्रकार के राजनीतिक न्याय के मूल्य का वर्णन आपके संवैधानिक मूल्य के अंतर्गत किए गए हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन सभी पॉइंटों को इजीली क्लियर कर पा रहे होंगे।
इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि प्रत्येक नागरिक संविधान के नियमों का अनुपालन करे। देखिए यहाँ पर यह भी बताया गया है कि प्रत्येक नागरिक हमारे देश के, भारत देश के जो भी नागरिक है उनको संविधान के नियमों का अनुपालन करना चाहिए, यानी कि वो सभी संविधान के नियमों का अनुपालन करें, क्योंकि यहाँ पर किसी भी धर्म, जाति, वर्ग के आधार पर किसी का बंटवारा नहीं किया गया है। सभी को बराबर के अवसर मिले हैं, सभी को एक साथ रहकर एकता, संप्रभुता और अखंडता के साथ एक साथ रहने की आवश्यकता है, इसकी रक्षा करनी है ताकि हमारा देश और ज़्यादा मजबूत हो सके और ज़्यादा विकसित हो सके। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन सभी पॉइंटों को ईजिली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स, धार्मिक न्याय का मूल्य, यानी कि धार्मिक न्याय का मूल्य क्या होता है, यानी कि धर्म के आधार पर जो न्याय का न्याय के मूल्य का वर्णन किया गया है वो क्या कहता है। तो धार्मिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत जो पहला पॉइंट आपको बताया है कि प्रत्येक नागरिक को अपने विश्वास और इच्छा अनुसार उपासना करने का एवं अपने धर्म के प्रचार करने का अधिकार दिया गया है। देखिए धार्मिक न्याय का मूल्य वर्णन करता है धर्म को लेकर, यानी कि धर्म को लेकर किस तरीके से आपको न्याय प्रदान करना है। तो इसके लिए आपको बताया गया कि प्रत्येक नागरिक को, यानी कि हमारे देश में जो भी नागरिक है उन सभी को अपने विश्वास और अपनी इच्छा अनुसार उपासना करना, यानी कि उनकी पूजा करना और अपने धर्म का प्रचार करने का अधिकार दिया गया है। यानी कहने का मतलब यह है कि धार्मिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत आप पर किसी तरीके का कोई दबाव नहीं है, आप अपने विश्वास, अपनी इच्छा अनुसार आप किसी की भी उपासना कर सकते हैं और आप जिस धर्म का प्रचार प्रसार करना चाहे उसका भी आपको अधिकार है, लेकिन किसी पर कोई दबाव ना बनाए। तो इस तरीके से आपको धार्मिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत बताया गया है कि प्रत्येक नागरिक को अपने विश्वास और इच्छा अनुसार उपासना करना और अपने धर्म का प्रचार करने का अधिकार आपको दिया गया है। ठीक, इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि राज्य द्वारा संचालित वित्तीय सहायता प्राप्त संस्थाओं में धर्म विशेष की शिक्षा ना देने का प्रावधान किया गया है। यानी कहने का मतलब जो राज्य द्वारा, यानी कि आपके राज्य के द्वारा, आपके स्टेट के द्वारा जो संचालित वित्तीय सहायता प्राप्त संस्था है, यानी कि जो आपको संस्थागत जो आपके विद्यालय होते हैं, जो भी संस्थाएं होते हैं जिनको फाइनेंशियली हेल्प आपको गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, उनमें धर्म विशेष की शिक्षा देने का प्रावधान नहीं किया गया, यानी कि आप उसमें धर्म विशेष की शिक्षा नहीं दे सकते, यानी धर्म की शिक्षा आप नहीं दे सकते जो वित्तीय सहायता प्राप्त संस्था है। यानी कहने का मतलब ये है कि आप अपने विश्वास अनुसार, इच्छा अनुसार आप किसी की भी उपासना कर सकते हैं, आप उनका प्रचार प्रसार कर सकते हैं, लेकिन जो संस्थागत जो संस्थाएं हैं, जो वित्तीय सहायता प्राप्त संस्थाएं हैं, उसमें आप धर्म विशेष की शिक्षा देने का आपको प्रावधान नहीं है, मतलब उसमें आप धर्म की शिक्षा नहीं दे सकते और धर्म का प्रचार भी नहीं कर सकते जो संचालित वित्तीय सहायता प्राप्त संस्थाएं हैं इनके अंतर्गत। ठीक, उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों को इजीली क्लियर कर पा रहे हैं कि जो संचालित वित्तीय सहायता प्राप्त संस्था जिनको गवर्नमेंट के द्वारा हेल्प प्रोवाइड किए जाते हैं, फाइनेंशियली उनको सपोर्ट दिया जाता है, उन संस्थाओं में आप धर्म विशेष की शिक्षा बिल्कुल भी नहीं दे सकते। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि धार्मिक अल्पसंख्यकों को अपनी रुचि के अनुसार शिक्षा संस्थाएँ स्थापित करने एवं संचालित करने का अधिकार दिया गया है। देखिए, धार्मिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत जो धार्मिक अल्पसंख्यक है, यानी कि जिस भी धर्म की संख्या बहुत कम है, यानी कि जो अल्पसंख्यक वर्ग के अंतर्गत आते हैं, जो धर्म अल्पसंख्यकों के अंतर्गत आते हैं उनकी रुचि अनुसार यानी कि उनके इंटरेस्ट के अनुसार शिक्षा संस्था स्थापित करने का, यानी कि वो शिक्षा संस्था स्थापित कर सकते हैं। अगर कोई धार्मिक अल्पसंख्यक वर्ग है तो वो अपनी रुचि के अनुसार अपनी शिक्षण संस्थाएँ यानी कि अपनी शिक्षा संबंधी संस्थाएँ स्थापित कर सकते हैं और उसको संचालित करने का उनको अधिकार भी प्रदान किया जाता है। लेकिन आप उसमें धर्म की विशेष रूप से शिक्षा प्रदान नहीं कर सकते। आप अपने धर्म के आधार पर आप शिक्षण संस्थाएँ स्थापित कर सकते, उसका संचालन कर सकते हैं, लेकिन किसी वित्तीय सहायता प्राप्त संस्था में आप धर्म विशेष की शिक्षा प्रदान नहीं कर सकते। इस प्रकार का वर्णन आपके धार्मिक न्याय के मूल्य के अंतर्गत किए गए हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन सभी पॉइंटों को इजीली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट स्वतंत्रता का मूल्य, यानी स्वतंत्रता का क्या मूल्य है। तो इसके अंतर्गत जो पहला पॉइंट आपको बताया गया वो ये है कि भारतीय नागरिकों को निम्नलिखित क्षेत्रों में स्वतंत्रता प्राप्त है। देखिए, भारत के जो नागरिक है उनको निम्नलिखित क्षेत्रों में यानी कि कुछ क्षेत्रों में स्वतंत्रता प्राप्त है। अब कौन कौन से वो क्षेत्र हैं, तो इसके अंतर्गत जो पहला पॉइंट आपका बनता है वो ये है कि प्रत्येक नागरिक को अपने विचारों को प्रकट करने की स्वतंत्रता है, यानी कि हमारे देश के प्रत्येक नागरिक को अपने विचार प्रकट करने की पूर्ण रूप से आज़ादी यानी कि स्वतंत्रता है। इसके अंतर्गत जो दूसरा पॉइंट आपका बनता है कि देश के किसी भी भाग में आगमन की स्वतंत्रता है। आप देश के किसी भी भाग में जा सकते हैं, इसके लिए आप पर कोई पाबंदी नहीं है, आप पूर्ण रूप से आज़ाद हैं। तो ये स्वतंत्रता के मूल्य के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका तीसरा बनता है कि किसी भी पेशा या व्यवसाय को अपनाने की स्वतंत्रता है। मतलब आपको किसी भी पेशा, आप कोई भी पेशा अपना सकते हैं, कोई भी आप अपनी ऑक्यूपेशन, अपने व्यवसाय को अपना सकते हैं, इसके लिए भी आप पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं, इसके लिए आप पर कोई पाबंदी नहीं है, आप पूर्ण रूप से आज़ाद हैं, आप स्वतंत्र हैं, आप किसी भी व्यवसाय को अपना सकते हैं। इसके अंतर्गत नेक्स्ट चौथा पॉइंट आपका बनता है कि अपनी इच्छा अनुसार शिक्षा ग्रहण करने की स्वतंत्रता, यानी कि अपनी इच्छा के अनुसार जो आपकी इच्छा है उस अनुसार आप शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, यानी कि आपको शिक्षा ग्रहण करने की भी स्वतंत्रता है अपनी इच्छा अनुसार। वो आप पर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार की शिक्षा को ग्रहण करना चाहते हैं, इसके लिए आप पर कोई पाबंदी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट और फिफ्थ पॉइंट आपका स्वतंत्रता के मूल्य के अंतर्गत बनता है कि देश के किसी भी भाग में विकास की स्वतंत्रता है। मतलब आप देश के किसी भी भाग में जा सकते हैं और अपना डेवलपमेंट कर सकते हैं, इसके लिए भी आप पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं। तो इसीलिए स्टूडेंट्स ये कुछ स्वतंत्रता के मूल्य है जिनको हमारे संवैधानिक मूल्य में यानी कि हमारे संविधान में इनका वर्णन किया गया है। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों को भी इजीली क्लियर कर पा रहे हैं और आप समझ पा रहे हैं कि स्वतंत्रता के मूल्य के अंतर्गत कौन-कौन सी बातों पर विशेष रूप से बल दिया गया जिनका वर्णन हमारे संविधान में है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट समानता का मूल्य यानी कि वैल्यूज ऑफ इक्वलिटी, यानी इक्वलिटी का मूल्य क्या है। तो इसके अंतर्गत पहले पॉइंट में आपको बताया गया है कि समान अवसरों की प्राप्ति के लिए भारतीय संविधान में अनेक प्रावधान किए गए हैं। देखिए समान अवसरों की प्राप्ति के लिए यानी कि सभी को समान अवसर की प्राप्ति हो सके, इसके लिए भारतीय संविधान में अनेक प्रावधान किए गए हैं जो कि निम्नलिखित है। इसके अंतर्गत जो पहला पॉइंट आपका बनता है वो ये है कि कानून की दृष्टि से सबको समान माना जाए, यानी कि इसके अंतर्गत ये बताया गया है कि कानून की दृष्टि से सबको समान माना जाए, यानी कि सभी कानून की नज़रों में समान है, यानी किसी भी धर्म, जाति, लिंग के आधार पर असमान ना माना जाए, सभी कानून की नज़रों में समान है, इक्वल है। इसके अंतर्गत दूसरा पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि सभी को आर्थिक विकास के समान अवसर प्रदान किए जाए, यानी कि सभी को, जो भी हमारे देश के नागरिक हैं उन सभी को आर्थिक विकास के लिए समान अवसर प्रदान किए जाए। ये भी आपको बताया गया है कि समान अवसर आपको प्रदान करना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका तीसरा पॉइंट बताता है स्टूडेंट्स कि सभी नागरिकों के साथ समानता का व्यवहार किया जाए, यानी कि सभी नागरिक जो हमारे देश के नागरिक हैं उन सभी के साथ समानता का व्यवहार किया जाए, यानी कि सभी के साथ इक्वल बिहेवियर किए जाएं और उन्हें सभी में समान अवसर उपलब्ध कराया जाए और सभी में उन्हें समान अवसर उपलब्ध कराया जाए, भले ही वे किसी क्षेत्र, जाति, धर्म या लिंग के हो। मतलब वो किसी भी क्षेत्र से बिलोंग करते हो, किसी भी जाति से बिलोंग करते हो, चाहे किसी भी धर्म से या फिर किसी भी लिंग से, उनको समान अवसर उपलब्ध कराया जाए, उनके साथ समान व्यवहार किया जाए। इस प्रकार का वर्णन आपके समानता के मूल्य के अंतर्गत संविधान में किया गया है। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन सभी पॉइंटों को इजीली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट संवैधानिक मूल्य के अंतर्गत, और वो आता है आपका भ्रातृत्व का मूल्य, यानी कि भ्रातृत्व का मूल्य क्या होता है। तो इसके अंतर्गत पहला पॉइंट आपको बताया गया स्टूडेंट्स कि भारतीय संविधान में उल्लेखित है कि समाज के लोगों के अंदर भ्रातृत्व की भावना विकसित की जाए। मतलब हमारे संविधान में, भारतीय संविधान में उल्लेख किया गया है, इसका वर्णन किया गया है कि समाज के लोगों के अंदर भ्रातृत्व की भावना विकसित की जाए, यानी कि संविधान में इस बात का वर्णन किया गया है कि समाज के लोगों के अंदर भ्रातृत्व की भावना को विकसित किया जाए। इसके अंतर्गत जो पहला पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट, वो ये बनता है कि इस मूल्य की स्थापना तभी संभव है जब समानता के आधार पर सभी व्यक्तियों के व्यक्तित्व की गरिमा का आदर किया जाए, जिसमें वे परस्पर सहयोग, सद्भाव से प्रेरित होकर अपने अपने दायित्वों को कुशलतापूर्वक निर्वाह करते हुए राष्ट्र के विकास में सहयोग दे सके। यानी कहने का मतलब, भ्रातृत्व का मतलब आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपकी एक जिम्मेदारी है। तो इस मूल्य की स्थापना आप तभी कर सकते हैं जब समानता के आधार पर, मतलब आप समानता के आधार पर सभी व्यक्तियों के व्यक्तित्व की गरिमा का आदर आदर करें। यानी कहने का मतलब ये है कि आप सभी को समानता की नज़रों से देखें और सभी व्यक्ति की जो व्यक्तित्व है, पर्सनैलिटी है, उसकी गरिमा का आदर करें। किसी का आप किसी भी व्यक्ति की आप निंदा ना करें, सभी के व्यक्तित्व का आप आदर करें और एक दूसरे से परस्पर सहयोग की भावना विकसित करें। सद्भाव से प्रेरित होकर आप अपने अपने दायित्व को कुशलतापूर्वक निर्वाह करें। आप ये ना सोचें कि मैं इस कार्य को कर रहा हूँ तो दूसरा कोई व्यक्ति क्यों नहीं कर रहा। आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप अपने कार्य को कुशलतापूर्वक निर्वाह करते हुए आप राष्ट्र के विकास में सहयोग करें। ये आपका परम कर्तव्य है, जिसको हम भ्रातृत्व का मूल्य कहते हैं। और इसके अंतर्गत सभी नागरिकों को इस बात पर जोर देने के लिए विशेष रूप से बल दिया गया है कि सभी नागरिक अपनी जिम्मेदारी को बखूबी जाने, समझे, किसी भी व्यक्ति में भेदभाव ना करे, सभी को समानता के साथ सहयोग करे, सद्भावना से प्रेरित होकर अपने अपने दायित्वों को कुशलतापूर्वक निर्वाह करते हुए राष्ट्र के विकास में अपना योगदान दे। इस प्रकार का वर्णन आपके भ्रातृत्व मूल्य के अंतर्गत किए गए हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस पॉइंट को भी इजीली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। और नेक्स्ट पॉइंट और इस भ्रातृत्व के मूल्य के अंतर्गत ये लास्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि इस मूल्य की स्थापना के लिए आवश्यक है कि समाज में सभी को यथा योग्य महत्व दिया जाए। यानी कि इस मूल्य की स्थापना के लिए अगर आप इस मूल्य की स्थापना करना चाहते हैं तो इसके लिए आवश्यक है कि समाज में सभी यथा योग्य को महत्व दिया जाए, यानी कि समाज में जो भी योग्य व्यक्ति है उसको महत्व दिया जाए। ऊंच नीच, गरीब अमीर का अंतर तथा भेदभावपूर्ण व्यवहार आड़े ना आए, यानी कि किसी को लेकर आप ऊंच नीच को लेकर भेदभाव ना करें, आप गरीब अमीर को लेकर भेदभाव ना करें, भेदभावपूर्ण व्यवहार आपके बीच में नहीं आने चाहिए और सभी नागरिक एक दूसरे के सुख दुख में समान रूप से भागीदारी बने। यानी कि इस मूल्य की स्थापना के अंतर्गत आपको ये बताया गया है कि समाज में जो भी व्यक्ति योग्य है उसको महत्व दिया जाए, ऊंच नीच गरीब अमीर के आधार पर भेदभाव ना किया जाए और सभी नागरिक एक दूसरे के सुख दुख में समान रूप से भागीदारी बने, इस प्रकार की भावनाओं को विकसित किया जाए, जिसे हम भ्रातृत्व के मूल्य के अंतर्गत रखते हैं और इसका वर्णन आपके संविधान में किया गया है। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स यहाँ तक जितने भी पॉइंट्स मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, जैसे आपके न्याय का मूल्य है, सामाजिक न्याय का मूल्य है, आर्थिक न्याय का मूल्य, राजनीतिक न्याय का मूल्य, धार्मिक न्याय का मूल्य, स्वतंत्रता का मूल्य, समानता का मूल्य और भ्रातृत्व का मूल्य, इन सभी मूल्यों को आपने इजीली क्लियर किया होगा। आप समझ पाए होंगे कि किस प्रकार के मूल्यों का वर्णन हमारे संविधान में किया गया है, जिनको हम संवैधानिक मूल्य के अंतर्गत रखते हैं। उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक जितने भी पॉइंट्स आपने इस टॉपिक के अंतर्गत पढ़े हैं, चाहे आप मूल्य से रिलेटेड मानवीय मूल्य या फिर संवैधानिक मूल्य, इन सभी पॉइंटों को आप इजीली क्लियर कर पाए होंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इस टॉपिक पर बेस्ड प्रैक्टिस सेट के साथ। ये टॉपिक आपका यहाँ पर समाप्त होता है। इसके बाद हम इस टॉपिक पर बेस्ड प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे ताकि आपको रियलाइज हो पाए कि इस टॉपिक पर बेस्ड किस तरीके के प्रश्न हमारे super tet एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद।